हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK देखो by DK में आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि हमने आपको एक वीडियो में बताया था कि हम BENEFICIARY को ADD कैसे करेंगे जो हमारे नगरीय क्षेत्र के स्कूल हैं, क्योंकि वहाँ बच्चे के खाते में हमें यूनिफॉर्म का पैसा डालना होता है, तो इसलिए हमें बच्चे को BENEFICIARY ADD करना होता है। मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि BENEFICIARY ADD कैसे करते हैं। आज आपको सिखाने जा रहा हूं कि BENEFICIARY ADD करने के बाद उनको हम डाटा अप्रूवर की आईडी और लॉगिन से APPROVE कैसे करेंगे। तो आज हम आपको सिखाएंगे APPROVE कैसे करते हैं और APPROVE करते समय हमें क्या ध्यान रखना होता है कि हमें बैंक को पहले देखना होता है कि बैंक ने उन BENEFICIARY को सक्सेस इन बैंक किया है या नहीं किया है। ये हम कहाँ देखेंगे ये भी आपको बताऊंगा। और BENEFICIARY को APPROVE करते समय बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। अगर आपने 60 बच्चे, 50 बच्चे, 70 बच्चे, 80 बच्चे ADD कर लिए हैं BENEFICIARY, तो आपको APPROVE करने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, क्योंकि हम 10-10 बच्चों को एक साथ APPROVE कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ 200 बच्चे आपने ADD BENEFICIARY कर लिए हैं अपने मोबाइल फ़ोन से ही, तो आप उनको जब तक उनको बैंक सक्सेस इन बैंक नहीं लिखेगा या उनके सामने सक्सेस इन बैंक नहीं लिखाएगा, तब तक आप उनको APPROVE नहीं कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि सक्सेस इन बैंक कहाँ लिखाएगा और तभी हम बच्चे को APPROVE कर सकते हैं। चलिए मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर चलते हैं और ढूंढ लेते गूगल कहाँ है। ये हमने गूगल को ढूंढ लिया है, हमारी मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन में दिखाई दे रहा है और इस पर हमने टच किया और हम यहाँ पहुँच गए हैं। यहाँ सर्च बार में आप लिखेंगे PFMS portal login, इस पर टच करेंगे और हम पहुँच जाएंगे जहाँ लिखा हुआ है गूगल पे PFMS। यहाँ भी टच कर दें या फिर यहाँ टच कर दें, दोनों से आप वहीं पहुँच जाएंगे PFMS portal के लॉगिन पेज पर। फ़ोन को कर लेते हैं डेस्कटॉप साइट पर, ये कर लिया मैंने। अब हमारा फ़ोन जो है, एंड्रॉयड फ़ोन जो है, वो कंप्यूटर की तरह काम करेगा। ये देख लीजिए यहाँ BENEFICIARY जब हमने ऐड किए थे तो हमने किए थे डाटा ऑपरेटर के पेज पर या डाटा ऑपरेटर के आईडी और पासवर्ड को लॉगिन करने के बाद। लेकिन हम BENEFICIARY को APPROVE करेंगे अप्रूवर की लॉगिन आईडी पासवर्ड डालकर। तो यहाँ डाल लेते हैं APPROVE की आईडी और उसका पासवर्ड, ठीक है। यहाँ उसका पासवर्ड डालेंगे और ये हमने डाल लिया इसका पासवर्ड। और हम पहले की तरह जो है आपको ध्यान देने वाली बात है कि हम यहाँ एंटर बटन पे क्लिक करेंगे। कुछ मोबाइल फ़ोन में यहाँ गो लिखा होता है, किसी में एंटर बटन लिखा होता है, किसी में यह एरो जो है थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा होता है, तो यहाँ क्लिक कर देंगे और हम पहुँच जाएँगे अप्रूवर के पेज पर। अप्रूवर के पेज पर हम पहुँच गए हैं और ध्यान देना है, हमें जाना है मास्टर पे। ये मिल गया हमें मास्टर। यहाँ यहाँ मास्टर पे क्लिक करते हमें दिखाई दिए तीन टैब, चार टैब सॉरी, BENEFICIARY मैनेजमेंट। तो हम पहले BENEFICIARY मैनेजमेंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ बना हुआ है एरो, इसका विशेष ध्यान दें। जब आप मोबाइल पर काम कर रहे हैं तो ये ज़रूर ध्यान दें, जिस टैब के सामने यहाँ एरो का चिन्ह बना है वाइट कलर में, वहाँ कुछ देर दबा कर रखें, ठीक है। इसे हटा दें और यहाँ देखिए लिखा हुआ है, फिर यहाँ तीन टैब खुलकर आ गई हैं, approve beneficiary management payment status due flag map unmap beneficiary type, ठीक है। तो हम सबसे पहले पे जाएंगे क्योंकि हमें APPROVE करना है BENEFICIARY को, तो यहाँ जाएंगे और कुछ ऐसा पेज खुलकर हमारे सामने आ जाएगा। देखिए यहाँ मैं आपको इस पर दिखा दे रहा हूँ। सबसे पहले सेलेक्ट करनी है हमें स्कीम, स्कीम को सेलेक्ट करेंगे यूके 207। जो भी आपकी स्कीम रही होगी, जिस राज्य की स्कीम रही होगी, जो उसे चुनेंगे आप। BENEFICIARY टाइप, यहाँ क्या लिखा है, BENEFICIARY टाइप, यानी जिस BENEFICIARY टाइप में हमने बच्चों को ऐड किया था डाटा ऑपरेटर के पेज पर, वही आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। और हमने यहाँ तीन ऑप्शन खुलकर आ गए हैं। हमने किया था फ्री यूनिफॉर्म यूके, ठीक है, इसको सेलेक्ट कर लिया हमने। फिर आगे यहाँ आ जाइए, बाकी को आपको यहाँ सेलेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इनमें कोई भी आपको सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। फिर आप यहाँ जाइए, यहाँ लिखा है स्टेट, तो स्टेट को सेलेक्ट कर लेंगे। स्टेट हमारा है उत्तराखंड, उत्तराखंड को सेलेक्ट कर लिया हमने। फिर यहाँ डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करेंगे, वो हो गया हमारा हरिद्वार, जिसका जो डिस्ट्रिक्ट होगा वो सेलेक्ट कर लेगा। और बाकी यहाँ आपको कुछ भी सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत आसानी से आप यहाँ सर्च करेंगे। यहाँ ये देखिए, यहाँ सर्च लिखा हुआ है, यहाँ सर्च करेंगे और हमने जो ऐड किए थे वो बच्चे हमारे सामने यहाँ आ जाएंगे।
ठीक है, यहाँ देखिए हमारे सामने वो बच्चे यहाँ आ गए हैं जो हमने ऐड किए थे। देखिए यहाँ नाम लिखा हुआ है, यहाँ Aadhaar number status, account number status, देखो यहाँ लिखा हुआ है। यहाँ मैं दिखा दूँ आपको, success in bank, success in bank, success in bank, success in bank, यानी अब हम इस बच्चे को APPROVE कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ नाम लिखा हुआ है जो उसका बैंक में नाम है। यहाँ सेंटर शेयर अमाउंट कोई संबंध नहीं हमारा इससे, हमारा इससे कोई संबंध नहीं है। ठीक है, अब आप यहाँ देखिए सबसे नीचे देख लीजिए, यहाँ I confirm that beneficiary name registered and issued by bank are matching, और ये मैच हो गया है, बच्चे का नाम, अकाउंट नंबर, ये सब मैच हो गया है। ठीक है, अब आप यहाँ देखिए इस बॉक्स पर टिक करेंगे हम। ठीक है, इस बॉक्स पर टिक करने से पहले आपको यहाँ सबको टिक करना पड़ेगा, सब यहाँ टिक हो जाएँगे। अब आप ये अनुमान लगाइए, मैंने केवल तीन बच्चे BENEFICIARY ADD किए थे। अगर आपके स्कूल में साठ बच्चे हैं, सत्तर बच्चे हैं, तो यहाँ आपको लिस्ट दिखाई देगी और यहाँ नीचे पेज लिखा हुआ, page one two three, page one two three. एक बार में आप दस बच्चों को क्लिक कर सकते हैं। यहाँ ऊपर दस बच्चे एक बार में आप यहाँ टिक करके और यहाँ ना APPROVE या रिजेक्ट, अगर आप रिजेक्ट करना चाहते हैं यहाँ क्लिक करें रिजेक्ट, तो आपको यहाँ कारण देना पड़ेगा। यहाँ कारण बहुत सारे हैं, आपने बच्चे को रिजेक्ट क्यों किया, यहाँ कारण बहुत सारे हैं, इन कारण पे आप टिक करेंगे और उसे रिजेक्ट कर देंगे। ठीक है, मैं फिर बता रहा हूँ आपको, मैंने केवल तीन बच्चे ऐड किए थे BENEFICIARY। आपने जितने बच्चे ऐड किए हैं टेन बाई टेन यहाँ क्लिक करें और यहाँ APPROVE कर दें। ठीक है, यहाँ लिखा है APPROVE और यहाँ लिखा है रिजेक्ट। APPROVE करना है आसानी से कर सकते हैं। अगर आपके स्कूल में साठ बच्चे हैं, सत्तर बच्चे हैं, टेन बाई टेन पहले आप उन्हें ऐड कर लीजिए। ऐड करने के बाद ये देखिए कब उन्हें बैंक सक्सेस इन बैंक कहता है। मेरे हिसाब से चौबीस घंटे से ज़्यादा लग जाता है बैंक को वेरीफाई करने में उस बच्चे को एज ए BENEFICIARY। तो इस बात का विशेष ध्यान दें, जब यहाँ लिखा आ जाए यहाँ सक्सेस इन बैंक इस कॉलम में account no status, account number status जब यहाँ लिखा आ जाए success in bank, success in bank, success in bank, आप उन्हीं बच्चों को APPROVE कर सकते हैं। ठीक है, तो इस बात का ध्यान दें, अगर आपके यहाँ ज़्यादा बच्चे हैं तो यहाँ एक लिस्ट दिखाई देगी जो आपने ऐड किए हैं, और दस से ज़्यादा होंगे तो यहाँ वो पेज वन टू थ्री यहाँ नीचे लिखा मिलेगा आपको।
एक एक पेज को चुनते रहेंगे और यहाँ टिक करेंगे, ऑल सेलेक्ट करेंगे, टिक करेंगे, I confirm that beneficiary and name registered and issued by bank are matching, और यहाँ आप APPROVE कर देंगे। यहाँ APPROVE वाले बटन पे क्लिक कर देंगे यहाँ, और ये APPROVE हो जाएंगे। ठीक है, देखो यहाँ लिखा आ गया है, क्या है, मास्टर हिमांशु, मास्टर शिवम और वंश, ये सेलेक्ट हो गए हैं, ये APPROVE हो गए हैं। ठीक है, तो APPROVE करने का ये सबसे आसान तरीका था। मैंने यहाँ केवल तीन बच्चों को BENEFICIARY ADD किया था एक वीडियो में, जिस वीडियो का मैंने ADD किया था उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और मैंने फिर आपको इस वीडियो में सिखाया आज कि आप BENEFICIARY ADD किए हुए बच्चे को APPROVE कैसे करते हैं डाटा अप्रूवर के पेज से लॉगिन और पासवर्ड करके, लॉगिन करके। तो बहुत आसान है, आप अपने नगर क्षेत्र स्कूल में मोबाइल फ़ोन से ही सारे काम कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। लेकिन आपको हिम्मत करनी पड़ेगी, आपको कुछ हौसला दिखाना पड़ेगा, आपको मोबाइल फ़ोन पर जाना पड़ेगा, आपको हर बात को आसानी से सीखना पड़ेगा। तो यहाँ मैंने सिखाया आपको कि ऐड BENEFICIARY को हम APPROVE कैसे करते हैं, आसानी से कर दिया हमने। टेन बाय टेन हम बच्चे को सेलेक्ट करते रहेंगे और उन्हें APPROVE करते रहेंगे। APPROVE हम तभी करेंगे जब उस बच्चे को as a BENEFICIARY bank success कर देगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।